खबरें खेती के कार्यक्रम में आप मन के स्वागत है। जय जोहार। सबले पहली आज के खास खबर।
राज्य म चलाए जात हे एक वर्षीय फलोत्पादन कार्यक्रम। टमाटर ल तेज धूप में जले ले बचाए के तकनीकी जानकारी। फूल गोभी के स्नेहा किस्म, लाल भाजी के सफल खेती।
नीति। कृषि के क्षेत्र में हरदम नवा नवा बदलाव आवत रहिथे और ये बदलाव मन ला किसान मन ह अपना के फायदा उठा सकत हे।
छत्तीसगढ़ राज्य म एक वर्षीय फल जैसे केला आदि के उद्यान के योजना चलाए जात हे। एकर अंतर्गत राज्य के ऐसे किसान जेखर मेर अधिकतम चार हेक्टेयर हे वो शामिल हे। ये हितग्राही किसान मन ल कुल लागत के 50 प्रतिशत अनुदान दिए जाही, जेला दो किस्त म दिए जाही। अगर जीवित पौधा के प्रतिशत दूसरा वर्ष म 90 प्रतिशत हे त दूसरा किस्त मिलही। त हमर किसान भाई मन सरकार के ये योजना ला अपना के बने मुनाफा प्राप्त कर सकथे।
बेहतर तकनीक। फसल से संबंधित जानकारी ला लेके अगर कहीं फसल के उत्पादन किसान मन करें तो खेती में ओमन ला बहुत अच्छा उत्पादन मिल सकत है।
गर्मी के मौसम म तेज धूप होए ले टमाटर के पौधा ह झुलस जथे। फल मन ह धूप के कारण सूखे ल धर लेथे। एकर ले फसल ल बहुतायत मात्रा म नुकसान होथे। सूर्य के प्रकाश ले पौधा ल बचाए बर टमाटर के खेत म अंतर्वर्ती फसल के रूप म मक्का वगैरह लगाना चाही। ये पौधा ह अपन छाया से टमाटर के फल अउ पौधा ल तेज धूप ले बचाथे, जेकर ले फल ह बड़े होए के संगे संग बने उत्पादन देथे।
अब खेती से संबंधित खास खबर।
कृषि के उत्पादन अउ उत्पादकता ला बढ़ाए बर जमीन के स्वास्थ्य ला सुधारे के विशेष महत्व हे। वर्तमान म छत्तीसगढ़ म सात मिट्टी परीक्षण प्रयोगशाला संचालित करे गए हे। वर्ष 2013-14 म चार ठन अउ नया प्रयोगशाला स्थापित करे जाही।
कृषि उपकरण। कृषि के मशीनीकरण ले बहुत सुविधा होथे किसान भाई मन ला। एखर से समय, श्रम और लागत तीनों के बचत होथे।
मैं अभी आपको जिस इम्प्लीमेंट के बारे में बताने जा रहा हूँ उसका नाम है रोटावेटर। जो ये रोटावेटर है ये किसानों के लिए बहुत ही उपयोगी है और इसका जो काम होता है वो ये दो तीन इम्प्लीमेंट्स का काम जो अपन खेत में करते हैं, जैसे खेत को काटने के बाद में कल, कल, कल्टीवेटर चलाते हैं, हैरो चलाते हैं, लेवलर चलाते हैं, उन सभी का काम ये मशीन अकेला ही रोटावेटर उन तीनों का काम एक साथ कर देता है ये। और ये किसानों के लिए इतना उपयोगी हो, हो रहा है कि दिन प्रतिदिन इसकी जो डिमांड है वो बढ़ती जा रही है, मतलब क्योंकि ये एक मल्टीपर्पज मशीन बन गई है आज के युग में और इसके बिना काम करना किसान का बहुत ही मुश्किल है और इससे किसान को कम समय में ज़्यादा लाभ का मुनाफा हो रहा है। जो इसके मेन ब्लेड लगते हैं, जैसे ये मिट्टी को जो मोटे मोटे ढेले होते हैं उनको ये काट पीट के बिल्कुल चूरा बना देते हैं। इसमें ग- हमारी जो छत्तीसगढ़ गो- अ, शासन ने तीस हजार रुपये का अनुदान रखा है, गवर्नमेंट ने इसका एमआरपी रखा है वो निन्यानवे हज़ार रुपये रखा है और तीस हज़ार किसान को काट के देना होता है और वो उनहत्तर हज़ार रुपये में किसान इसको अपने घर पे ले जा सकता है।
नई किस्में, नवा नवा किस्म अपनाए ले, नवा नवा बीज अपनाए ले उत्पादन और गुणवत्ता दोनों में सुधार होथे।
साग भाजी के खेती करइया किसान भाई मन ला फूल गोभी के एक उन्नत किस्म स्नेहा के जानकारी देवत हन। ये किस्म के गोभी बर गर्म अउ आर्द्र जलवायु बने होथे। जीवांश युक्त अउ उपजाऊ माटी म लगाए ले ये हर बने उत्पादन देथे। लगभग ढाई ले तीन महीना म तैयार ए फसल के एक एक फल ह डेढ़ ले दू किलो तक के वजन होथे। दिखे म सफेद, हल्का पीलापन लिए अउ खाए म स्वादिष्ट होथे। त हमर किसान भाई मन फूल गोभी के स्नेहा किस्म ला अपना के बने मुनाफा प्राप्त कर सकथे अउ अपन आर्थिक स्थिति ला मजबूत कर सकथे।
अगर कोनो किसान ह नवा तकनीक अपना के सफलतापूर्वक खेती करथे तो ओखर सफलता से आन किसान मन ला घलो प्रेरणा मिलथे।
आजकल ज्यादातर किसान भाई मन ह पारंपरिक खेती के अलावा सब्जी भाजी के खेती घलो करत हे अउ अपन आर्थिक स्थिति ला मजबूत करत हे। अइसनहे रायपुर जिला के किसान राजू भाई ह अपन एक एकड़ के खेत म लाल भाजी के खेती ला उन्नत तरीका ले करत हवय। जानकारी देवत ओहर बताथे कि ओखर ये लाल भाजी के खेती करे म निंदाई, कोड़ाई, सिंचाई, बुआई अउ खाद पानी के व्यवस्था म ओला लगभग चालीस ले पचास हजार रुपया तक के खर्चा आय हवय। अउ ओखर अनुमान हे कि अपन ये उत्पादन ला वह बाजार म बेच के लगभग सत्तर ले अस्सी हजार रुपया तक के आमदनी प्राप्त कर लिही। ओकर ये ज्यादा उत्पादन ला देख के दूसर किसान मन घलो प्रेरणा लेत हे अउ ओहू मन ह उन्नत तरीका ले खेती करके अपन आर्थिक स्थिति ला मजबूत करत हे।
आज के अंक में बस अतके। दूसरिया अंक में खेती किसानी से संबंधित नवा नवा जानकारी लेके फिर आबो। तब तक बर जम्मो झन ला जय जोहार।
ये लो और बताओ।
बस।
अरे ये क्या भैया जी, बस इतनी सी रासायनिक खाद? किसानी छोड़ रहे हो क्या?
किसानी नहीं, नादानी छोड़ रहे हैं। मिट्टी की जांच कराई है। अब तो लालाजी जितनी जरूरत है उतने ही उर्वरक खेत में डालेंगे। हाँ।
किसान भाई आज ही अपने जिले की नजदीकी भूमि परीक्षण प्रयोगशाला में मिट्टी की जांच जरूर करवाएं और मिट्टी में पोषक तत्व, नमी व पौधे के विकास को देखते हुए केवल जरूरत के अनुसार ही पोषक तत्व डालें। और हाँ, मिट्टी में गंधक, जस्ता, बोरोन जैसे सूक्ष्म पोषक तत्वों का पता लगाना भी न भूलें।
उर्वरक और जैविक खाद के सही उपयोग से भूमि का उपजाऊपन बनाए रखें, उत्पादकता बढ़ाएं, खर्चा घटाएं और बहुमूल्य विदेशी मुद्रा बचाने में भी सहयोग दें।
और हाँ, धीमी गति से नाइट्रोजन उपलब्ध कराने वाले उर्वरकों जैसे नीम लेपित यूरिया को प्राथमिकता दें और यूरिया का पत्तों पर छिड़काव करें।
अरे वाह, तू तो सचमुच समझदार हो गया रे।
अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें जिला कृषि अधिकारी या किसान कॉल सेंटर।
अम्मा खाना दे दो ना।
सबर कर गोलू, अभी दाल नहीं गली है।
तू फिक्र ना कर गोलू की अम्मा, अब की बार अपनी दाल खूब गलेगी।
क्या मतलब जी?
अब की बार एनएफएसएम के तहत दाल की पैदावार को बढ़ाने के तरीकों को दिखाने के लिए देश में एक हजार क्षेत्र चुने गए हैं, जिसमें हमारा इलाका भी आ गया है।
पर इससे हमें क्या फायदा?
हमें पांच एकड़ खेती के लिए खाद और कीटनाशक के अलावा बढ़िया बीजों की एक मिनी किट भी मिलेगी।
पर इतनी दाल का करेंगे क्या जी?
अरे भगवान, सरकार ने दलहन का समर्थन मूल्य भी खूब बढ़ा दिया है और इनकी खरीद का भी पूरा इंतजाम कर लिया है। इससे आमदनी बढ़ेगी और फिर हमारा गोलू अच्छे स्कूल में जाकर के कृषि वैज्ञानिक बनेगा। हाँ।
क्या करूं? हाँ हाँ मैं ऐसा ही करूंगा। हाँ अच्छा मैं जा रहा हूं। अच्छा जी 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 हाँ हाँ ठीक है। जी जी जी।
किससे बात कर रहे थे इतना हंस हंस कर?
किसान कॉल सेंटर विशेषज्ञ से खेती के बारे में सलाह ले रहा था।
सुबह भी, रात को भी?
किसान कॉल सेंटर सुबह छह बजे से रात को दस बजे तक खुलता है।
रविवार को भी?
हाँ भाई, साल के तीन सौ पैंसठ दिन खुलता है।
और इतना फोन का बिल कौन भरेगा?
अरे किसान कॉल सेंटर की सेवा मुफ्त है। पर तुम ये सब क्यों पूछ रही हो?
मैं तो कुछ और ही समझी थी।
<laughs>
किसान भाई कृषि संबंधित समस्याओं का अपनी भाषा में तुरंत समाधान पाने के लिए पूरे भारत में किसी भी फोन से राष्ट्रीय हेल्पलाइन नंबर एक आठ शून्य शून्य एक आठ शून्य एक पाँच पाँच एक पर संपर्क करें। किसानों का दोस्त, किसान कॉल सेंटर।
कृषि दर्शन के सभी दर्शकों को नमस्कार। साथियों, गर्मी बढ़ती जा रही है, तापमान दिन ब दिन बढ़ता चला जा रहा है। ऐसे मौसम में हमारे जिन किसान भाइयों ने अपने खेतों में सब्जियां लगा रखी हैं, उनके लिए ये जान लेना बहुत ज़रूरी है कि गर्मी के इस मौसम में सब्जियों की फसल की देखभाल कैसे की जाए, उसे रोग बीमारियों से कैसे बचाया जाए। तो इसी विषय पर हम आज चर्चा करेंगे और इस विषय में हमें जानकारी देने के लिए आज हमारे बीच हैं कृषि विश्वविद्यालय बिलासपुर के कृषि महाविद्यालय बिलासपुर के अधिष्ठाता डॉक्टर सी आर गुप्ता और साथियों हमारे साथ हैं इंदिरा गांधी कृषि विश्वविद्यालय के प्राध्यापक doctor R N Ganguly. Doctor साहब, आप दोनों का स्टूडियो में बहुत बहुत स्वागत है। और साथियों, अगर सब्जियों की देखभाल से संबंधित आपकी कोई जानकारी, आपको कोई जानकारी चाहिए, आपकी कोई जिज्ञासा हो तो हमारे इस नंबर पर आप पूछ सकते हैं। हमारा नंबर है एक आठ शून्य शून्य दो तीन तीन नौ चार एक आठ। तो आइए चर्चा की शुरुआत करें।
डॉक्टर गुप्ता, सबसे पहले हमारे किसान भाइयों को ये बताएं कि गर्मियों के मौसम में हमारे किसान भाइयों को कौन सी फसल लेनी चाहिए सब्जियों की?
जी। हाँ, देखिए अभी गर्मी में हमारे किसान भाई बरबटी है, भिंडी है और इसके अलावा जो कद्दू वर्गीय सब्जियां हैं, जैसे नार वाली सब्जी किसान भाई बोलते हैं, लौकी है, करेला है, खीरा है, कुम्हड़ा है और ककड़ी भी लगाए हैं किसान भाई।
जी जी। जी। हम्म हम्म। जी। अच्छा।
इसके अलावा तरोई है, गिलकी है, ये सब किसान भाई लगाए हैं।
जी। जी जी।
और इन सब्जियों को इस समय भी किसान भाई लगा सकते हैं, क्योंकि इस समय लगाने से ये बरसात के मौसम में सब्जियों की कमी हो जाती है जुलाई अगस्त में, और काफ़ी महंगी बिकती हैं, तो किसान भाइयों को अच्छी कीमत उससे मिल सकती है।
जी जी। हम्म। जी। अच्छा। जी जी। डॉक्टर गांगुली, कद्दू वर्गीय सब्जियों में कीट प्रकोप बहुत होता है, कीट बीमारियों से किस तरह से बचाया जाए हरी कद्दू वर्गीय सब्जियों को, इस विषय में हमारे किसान भाइयों को जानकारी दीजिए।
हाँ, ये बहुत अच्छी बात कही। कद्दू वर्गीय सब्जियां वैसे भी आ, पूरे अपने उपज के दौरान बहुत प्रकार के कीट उसे नुकसान पहुंचाते हैं।
जी जी।
लेकिन जैसा भी डॉक्टर गुप्ता जी ने बताया कि कद्दू वर्गीय सब्जियां जो प्रमुख है हमारे यहाँ, उनमें जो सबसे ज़्यादा नुकसान पहुंचाने वालों में एक लाल कद्दू भृंग है, जो सब तरह की कद्दू वर्गीय फसलों को नुकसान पहुंचाता है।
जी। जी जी। जी जी।
फल मक्खी नुकसान पहुंचाती है और अगर सूखी ज़मीन है तो ज़मीन में रहने वाले कुछ कीट हैं, वो उसको नुकसान पहुंचाते हैं।
जी। जी जी। अच्छा अच्छा।
इसमें लाल कद्दू भृंग, जिसे हम रेड पंपकिन बीटल कहते हैं, ये सर्वाधिक महत्वपूर्ण कीड़ा है जो सर्वाधिक नुकसान भी करता है।
जी जी।
इसके जो प्रौढ़ है और इसके जो शिशु हैं, ये दोनों नुकसान करते हैं।
जी।
और शुरू की अवस्था में ये पौधे के जड़ को भी खाता है, तने को भी नुकसान करता है, पत्तियों को भी नुकसान करता है।
जी। जी। अच्छा अच्छा।
लेकिन वास्तविक नुकसान तब होता है जब फल लगने शुरू होते हैं।
जी जी।
अब गांव में जैसे कद्दू फल वगैरह जो वो ज़मीन पे ही कई बार रखे रहते हैं, तो जहाँ पर ये ज़मीन से छूता है वहाँ नीचे से फल को नुकसान कर देता है, खा के वहाँ से फल सड़ने लगता है और बाज़ार में उसकी कीमत मिलती नहीं है।
जी जी। अच्छा अच्छा। जी जी। जी।
और इसके अलावा फल के ऊपर से भी ये खाता है, नुकसान करता है, तो फल में दाग पड़ जाते हैं, गड्ढे हो जाते हैं, फिर उनमें फफूंद लग जाती है, तो वहाँ वो सड़ने लगता है।
जी जी। जी। हम्म हम्म। जी जी।
तो इसकी रोकथाम के लिए हमें थोड़ा सतर्क रहने की ज़रूरत है।
जी।
किसान भाई लोग शुरू से इस कीड़े के प्रति अगर थोड़ा सतर्क रहें तो कुछ देसी तकनीक जिसे हम कहते हैं, जो गांव में करते हैं, जो बगीचे में फसलें लेते हैं अपने, जैसे कि राख का उपयोग करते हैं, तो राख में थोड़ी मिट्टी तेल अगर मिला के जहाँ पर ये कद्दू के फल रखे हैं उनके नीचे रख दें, उसके ऊपर फल को रखें तो कीड़े थोड़े कम नुकसान करते हैं।
जी जी। हम्म। जी। अच्छा अच्छा। जी। अच्छा। जी जी।
ज़मीन पे भी छिड़क सकते हैं, लेकिन अधिक प्रकोप की अवस्था में निश्चित रूप से हमें कुछ कीटनाशक दवाओं का उपयोग करने की आवश्यकता पड़ती है सावधानी के साथ।
हम्म। जी जी। जी जी।
तो इस हेतु हम अगर फल लगे हैं और बाजार में बेचने लायक हैं तो दवा का उपयोग जहाँ तक सके न करें, या तो उनको तोड़ लें।
जी जी। डॉक्टर साहब, हमारे एक साथी का फोन है।
जी।
हेलो हेलो हेलो, हाँ, कौन बोल रहे हैं भाई?
हेलो मैडम नमस्कार। मैं नीरज साहू ग्राम धमनी से बोल रहा हूँ।
कहाँ से?
धमनी से।
अच्छा, क्या पूछना है आपको?
मैडम केला के पत्ते टेढ़ा मेढ़ा हो रहा है इसके बारे में जानकारी लेना है।
आपका प्रश्न समझ में नहीं आया।
हाँ, थोड़ा सा
केला के पत्ते टेढ़े मेढ़े हो गया है, फल नहीं लग रहा है, इसके बारे में जानकारी लेना है बोल रहा हूँ।
आप समझ पा रहे हैं?
नहीं सुनाई नहीं दे पा रहा।
आपका प्रश्न समझ में नहीं आ रहा है।
केला के पत्ते
केले,
अच्छा, केला, केला के फ-, फल में
पपीते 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 के बारे में
सफेदी लग रही है, ऐसा कुछ कह रहे हैं शायद।
अच्छा अच्छा, पपीता में।
पत्ते टेढ़े मेढ़े हो रहा है, फल भी लग रहा है।
हम्म, अच्छा अच्छा, हाँ, केले के पत्ते देखिए थोड़ा सा प्रकृति ने ऐसा बनाया है केले के पत्ते को कि इस समय टेम्परेचर जो है तापक्रम काफी बढ़ गया है और उसकी पत्तियाँ जो है फट जाती हैं। उसमें एक हार्मोन्स का विकास होता है जो पत्तियों को, इसलिए छोटी पत्तियों में जो है वाष्पोत्सर्जन कम होता है, इसलिए प्रकृति ने ऐसा बना दिया है कि उसकी पत्तियाँ फट जाती हैं, जिससे पानी का वाष्पोत्सर्जन जो है उससे कम हो जाता है और केले की फसल उसे सुरक्षित बच जाती है।
जी
तो इसे घबराने की बात नहीं है। आप जो है उसमें सिंचाई की अच्छी व्यवस्था करें और जैसे ही तापक्रम कम होगा तो एक केले की पत्तियाँ पुरानी अवस्था में आ जाएँगी।
जी डॉक्टर साहब, कीट के प्रकोप के अलावा बीमारियाँ भी प्रभावित करती हैं स-, सब्जियों को, तो, अ, बीमारियों के नियंत्रण के लिए क्या किया जाए?
जी जी जी। हाँ देखिए, जो हमारी कद्दू वर्गीय सब्जियाँ हैं उसमें छत्तीसगढ़ में प्राय दो प्रमुख बीमारियाँ आती हैं।
जी। जी।
एक तो पाउडरी मिल्ड्यू है जिसे भभूतिया रोग के नाम से जानते हैं।
जी।
इसके नियंत्रण के लिए किसान भाई जो हैं सल्फेक्स नाम की एक दवा आती है, वेटेबल सल्फर है, उसका ढाई ग्राम मात्रा जो है एक लीटर पानी में या एक स्प्रेयर में चालीस ग्राम घोल बना दें दवा का और उसमें स्प्रे कर दें, तो उससे जो है ये पाउडरी मिल्ड्यू की बीमारी पर नियंत्रण पाया जा सकता है।
जी। अच्छा। जी। जी जी जी। अच्छा। जी जी।
और एक डाउनी मिल्ड्यू होते हैं जो नीले रंग के फफूंद जो है पत्तियों की निचली सतह पर आ जाते हैं, तो उसके लिए किसान भाई जो है कॉपर ऑक्सीक्लोराइड बहुत ये प्रभावशील दवा आई है।
जी जी। जी।
इसका ढाई से तीन ग्राम मात्रा प्रति लीटर पानी के मान से घोल बना के उसका छिड़काव करें और छिड़काव करते समय ध्यान रखें कि चूंकि फफूंद जो है पत्तियों की निचली सतह पर है तो उसका जो है स्प्रे का जो फुहार है नीचे पत्तियों को आना चाहिए, तो इससे भी ये बीमारी नियंत्रण हो, हो जाती है।
जी। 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 जी जी।
और दूसरा जो है बरबटी है और भिंडी है, तो इसमें भी पाउडरी मिल्ड्यू नाम की बीमारी आती है और इसमें भी वही दवा सल्फेक्स का किसान भाई छिड़काव कर दें तो इससे भी बीमारी दूर हो जाती है।
हम्म। जी। जी जी। अच्छा। जी।
यही दो तीन बीमारियां आती हैं जी।
जी जी। डॉक्टर गांगुली, आपने बताया कि कीट नियंत्रण के लिए कीटनाशकों का प्रयोग करना चाहिए, पर वो किस सावधानी के साथ करना चाहिए क्या ताकि फसल को नुकसान ना पहुँचे?
हाँ, ये हमारे आज के परिप्रेक्ष्य में बहुत ही महत्वपूर्ण है किसान भाइयों लोग के साथ सामान्य जन के लिए भी, क्योंकि जो फल और सब्जी की फसलें हैं।
जी। जी जी। डॉक्टर साहब पहले एक साथी का फोन देख लेते हैं।
अच्छा अच्छा।
ठीक
हेलो,
हाँ दीदी नमस्कार।
नमस्कार, कौन बोल रहे हैं भाई?
हाँ दीदी मैं योगेश कुमार जांगड़े बोल रहा हूँ तिरवा बांधा बेमेतरा से।
अच्छा, क्या पूछना है योगेश भाई आपको?
जी वो हम लोग मतलब कुंदरू लगाए हैं घर में
अच्छा।
जी।
तो उसका पत्ता मतलब सफ़ेद सफ़ेद हो रहा है।
अच्छा।
अच्छा अच्छा।
तो मतलब हम लोग उससे उससे बचाने के लिए मतलब क्या करें?
कीड़े की कीड़े की समस्या।
जी जी, बताइए डॉक्टर साहब।
हाँ जांगड़े जी बहुत अच्छा प्रश्न किए हैं आप। आ, उसमें आप जो है जो सफ़ेद हो रहे हैं पत्ते वो कीट के द्वारा हो रहे हैं और उसमें जो है आप जो है आ, रोगर दवा है। रोगर दवा एक मिलीलीटर दवा जो है एक लीटर पानी के मान से घोल बना करके या एक स्प्रेयर में करीब तेरह चौदह मिलीलीटर दवा आप डाल दें और उसका घोल बना के उसका छिड़काव कर दें तो ये कीट जो है इसका नियंत्रण हो जाएगा और पत्तियाँ बिल्कुल हरी हो जाएँगी और अगले महीने से आपका उसमें फल लगने शुरू हो जाएँगे।
जी। जी। जी जी। डॉक्टर गांगुली, आप बता रहे थे कि कीटनाशक दवाओं का सावधानी के साथ कैसे प्रयोग किया जाए।
जी जी, ये एक बहुत महत्वपूर्ण मुद्दा है जैसे मैंने कहा, क्योंकि फल सब्जियां जो भी उसे हम ताज़ा खाते हैं या बहुत हो तो एक दो दिन बाद खाते हैं, तो उसमें कीट और जो दूसरी फसलें हैं धान, चना, गेहूं, ये काटने और उसके महीनों का समय लगता है, दो तीन महीने बाद खाते हैं, तो उसमें दवा डालते समय हम थोड़ी सी कहना चाहिए उदासीनता बरत सकते हैं, बरतनी नहीं चाहिए, मगर फल सब्जी में बहुत सावधानी रखने की बात है क्योंकि इसको हम ताज़ा खा रहे हैं, कभी कभी तो कच्चा भी खाते हैं सलाद के रूप में।
जी। जी जी। जी हाँ। जी। जी जी। जी। हम्म। जी जी। जी। जी हाँ, जी हाँ, सलाद के रूप में।
तो इसमें सबसे बड़ी बात यह है कि यदि आवश्यकता हो तभी दवा डालें। सर्वा सर्वाधिक महत्वपूर्ण बात यह है कि अगर आवश्यकता न हो तो कीटनाशक रासायनिक दवा न डालें, दवा का चुनाव सही हो, गलत दवा न डालें, जो अनुशंसा की गई उनको डालें।
जी। जी जी। हम्म। जी जी। अच्छा। जी जी।
और सबसे बड़ी बात, दवा डालने के पहले जो भी फल खाने लायक फल या सब्जी बाजार में बेचने लायक है या खाने लायक है उनको तोड़ लें, उसके बाद दवा की आवश्यकता छिड़काव करें, ताकि जो अगली तोड़ाई होगी, अगला जो हम बाजार में बेचेंगे या खाने के लिए लेंगे, तो 10-15 दिन कम से कम ये एक गैप मिल जाएगा, तो उसमें दवा का प्रभाव कम हो जाएगा।
जी जी। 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 जी जी। जी। जी जी। जी जी। जी जी।
ये कुछ सावधानी हमें रखने की आवश्यकता है।
डॉक्टर साहब, एक साथी का फोन है।
जी जी।
हेलो। हेलो।
हाँ मैडम।
हाँ नमस्कार, कौन बोल रहे हैं आप?
मैं प्रजापति बोल रहा हूँ अंबिकापुर।
कहाँ से?
अंबिकापुर से।
अच्छा, क्या पूछना चाहते हैं आप?
जी जी।
मैं यहाँ भिंडी का खेती किए हैं हम लोग।
जी।
उसमें बहुत ज्यादा कीड़े लग गए हैं और उसका ग्रोथ नहीं है, इसका कोई
हाँ
भिंडी में।
उपाय थोड़ा बताइए।
जी, भिंडी में कीड़े।
भिंडी में जो है आपने फसल की अवस्था ठीक से बताते तो ज़्यादा बेहतर होता कि फसल अभी कौन सा अवस्था में, क्या फूल की अवस्था है कि उसमें फल लग चुके हैं। एनीवे अगर फल लगे हुए हैं और फल में छेदक, आपको छेद दिख रहे हैं तो वो फल छेदक का प्रकोप है। और फल जब छोटे होते हैं और उससे जब बड़े होने लगते हैं तो इसका प्रकोप होने से एक तो फल जो छोटे टूट के गिर जाते हैं और बड़े फलों का बाजार में कीमत नहीं मिलती।
जी।
तो इसके लिए हमें, जैसा मैंने अभी थोड़ी देर पहले कहा कि अगर बाजार में बेचने लायक फल हैं तो उन्हें तोड़ लीजिए आप, ताकि दवा ना जाए, और उसके बाद किसी कीटनाशक दवा जिसमें आप मेलाथियान का छिड़काव कर सकते हैं, एक दो मिलीलीटर दवा प्रति लीटर पानी की दर से, या कार्बेरिल दो ग्राम प्रति लीटर पानी में घोलकर इसका छिड़काव कर सकते हैं फल भेदक इल्ली के लिए। लेकिन अगर पौधे की अवस्था छोटी है, आ, फूल लग रहे हैं या फूल के पहले की अवस्था है, और क्योंकि आजकल तो भिंडी तो लगभग साल भर चलती रहती है, तो उस समय इसमें कुछ माहों और कुछ सफ़ेद मक्खी, इनका प्रकोप बहुत देखने को मिलता है।
जी जी। जी जी।
और किसान भाई लोग थोड़ा गौर करेंगे कि ये कीड़े कम होते हैं मगर इनके प्रकोप से पौधे पीले पड़ने लगते हैं, पत्तियां पीली हो जाती हैं। ये एक प्रकार का विषाणु जनित रोग है जो इन कीड़ों के माध्यम से फैलता है।
जी, जी।
कीड़े ज्यादा नहीं रहते मगर पौधों को नुकसान बहुत होता है विषाणु जनित रोग के कारण।
जी। जी जी।
तो इस अवस्था में इन कीड़ों का रोकथाम करना बहुत आवश्यक है।
जी।
अब चूंकि उसमें फल नहीं है तो आप दवा थोड़ी निश्चिंतता से डाल सकते हैं।
जी।
तो इसे तो आप मिथाइल डेमेटॉन दो मिलीलीटर प्रति लीटर के पानी के हिसाब से आप डाल सकते हैं।
जी जी।
या डाईमथियोड जैसे भी डॉक्टर साहब ने बताया रोगर, इसको भी दो मिलीलीटर प्रति लीटर पानी के हिसाब से डाल सकते हैं।
जी।
एक सावधानी और बताना चाहूँगा भिंडी या सभी फसलों में कि दवा एक बार जब हम छिड़कते हैं तो अगली दवा के छिड़काव के बीच में कम से कम 10-15 दिन का गैप रखें, ऐसा ना हो कि जल्दबाजी में हम दवा डालें, उसका बहुत उपयोग तो होता नहीं है।
जी।
और दवा जहां तक हो सके बदल बदल के डालें।
अच्छा अच्छा।
तो उससे जो कीट के अंदर है वो प्रतिरोधी क्षमता विकसित नहीं हो पाती।
विकसित नहीं हो पाती, जी जी जी। डॉक्टर साहब, अधिक उत्पादन लेने के लिए हमारे किसान भाई कई बार हार्मोन्स का प्रयोग भी करते हैं, तो ये कितना उचित है?
जी, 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 हाँ, देखिए बहुत से हार्मोन्स हैं, स्पेशली आप देखें कद्दू वर्गीय सब्जियों में नर फूल और मादा फूल एक ही बेल में आते हैं।
जी। जी जी।
और शुरुआती दौर में पौधा छोटा होता है तो उसमें नर फूल ज्यादा आ जाते हैं, जबकि फल जो है मादा फूल से लगते हैं।
जी। जी।
तो इसके लिए के हार्मोन्स है इथरेल करके है, इथोफेन के नाम से भी आता है।
अच्छा। जी।
इसका अगर 200 पीपीएम, 200 पीपीएम का मतलब होता है 200 मिलीग्राम एक लीटर पानी में मिला के घोल बना दिया जाए।
हम्म। जी।
और जो किसान भाई सब्जी लगा चुके हैं, पहले से फल आ रहे हैं, उसमें तो ये हार्मोन कारगर नहीं होगा, लेकिन अभी जो किसान भाई लगाएंगे जो जून जुलाई में फल लेने के लिए, तो आ, उसमें जो है जब दो पत्ती आती हैं विकास की और चार पत्ती आती हैं विकास की, उस अवस्था में किसान भाई यदि स्प्रे कर दें तो नर फूल की संख्या हार्मोन कम कर देता है और मादा फूल की संख्या बढ़ जाती है।
जी। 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 हम्म, जी। जी। जी, जी।
और इससे हमने देखा है कि उपज जो है दोगुनी प्राप्त हो जाती है किसान भाइयों को।
जी, जी, जी।
तो ये थोड़े से खर्च में किसान भाइयों को बहुत उत्पादन मिल जाता है।
जी डॉक्टर साहब, ये तो आपने फसल एक मिनट पहले हमारे साथी का एक फ़ोन है।
जी। जी जी।
हेलो। हेलो।
हाँ, मैं शैलेंद्र श्रीवास बोल रहा हूँ साहब।
कहाँ से?
मैं कोरबा से बोल रहा हूँ, उर्गा गांव से।
अच्छा। जी, पूछिए, क्या पूछना चाहते हैं आप?
जी जी।
हाँ मैडम, मैं ये दो साल से एक नींबू का पेड़ लाया हूँ नर्सरी से, उच्च
अच्छा।
हाँ हाँ।
कोटि का है, मगर क्या बोलते हैं उसमें अभी तक फल नहीं दे रहा है।
अच्छा अच्छा।
और उसके लिए मैं यूरिया खाद हर चीज यूज कर चुका हूँ,
अच्छा अच्छा।
जी।
मगर वो पेड़ बड़ा हो गया मगर फल नहीं दे रहा, बड़ा परेशान हूँ मैं।
हाँ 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 श्रीवास जी, बहुत बढ़िया आपने प्रश्न किया है।
अच्छा अच्छा।
उसमें देखिए नींबू में क्या होता है, आप देखिएगा ध्यान से, तो उसमें दो शाखाएं जो है 90 डिग्री के कोण पर ऊपर जाती हैं और उनका रंग जो है पत्तियों का और उसका जो शाखा है बिल्कुल गाढ़ा रंग का होता है और सामान्य पत्ती की तरह नहीं होता है।
जी। हम्म।
तो ये जो है उसको वाटर सकर के हम नाम से हम लोग जानते हैं।
हम्म।
ये पूरे नींबू का जो पौधा उसका पूरा खुराक जो है खींच लेता है और इसमें फल देने की क्षमता नहीं रहती है।
अच्छा। हम्म हम्म।
और जो आपका खुराक जो है, जो आप बता रहे हैं खाद देते हैं, ये दूसरी शाखा में जो जाना चाहिए ये पूरा जो है वाटर सकर खींच लेता है।
हम्म। अच्छा।
तो आपको ये चाहिए जो सीधी जा रही है, सीधा बिल्कुल इस तरह का सीधे शाखा में फल नहीं लगता है। तो इस तरह की दो शाखाएं मिलेंगी आपको, उसको आप सिकैटियर से या किसी धार धार चाकू से उसको आप काट दें तो ये जो है खुराक जो है डाइवर्ट हो जाएगा अन्य शाखाओं में और उसमें आपको बढ़िया फल लगेगा। और दूसरा एक थोड़ा सा ध्यान रखेंगे, जहाँ तक वो नींबू की छाया आती है वहाँ तक आप खाद दीजिएगा, तने के पास खाद देने से फल नहीं लगते हैं।
अच्छा।
और बराबर सिंचाई करेंगे तो आपको कम से कम दो तीन बार साल भर में फल आएंगे। और एक किलोग्राम नीम की खली जरूर डालिए बरसात के मौसम में, तो आपका नींबू बढ़िया फलेगा।
अच्छा। जी जी। डॉक्टर साहब, ऐसी ही कुछ समस्या आम के फलों में भी आती है कि आम के फल जितना मोर लगता है उतने फलते नहीं हैं, झड़ जाते हैं, तो उसको ब- झड़ने से बचाने के लिए किसान भाइयों को क्या करना चाहिए?
जी जी। हाँ हाँ जी। जी जी जी। हाँ देखिए, आम में तो प्रकृति ने ऐसा बनाया है कि दो सौ मोर आएंगे तो एक आम लगता है उसमें, आ, आधा परसेंट लगता है, लेकिन वो भी आम गिर जाता है।
जी जी। जी जी जी। जी।
तो इससे बचने के लिए किसान भाई आ, अभी वर्धक है, प्लानोफिक्स है, जिसमें नेफ्थलीन एसिटिक अम्ल होता है।
जी। जी जी।
इसका आ, अब तो लेटर स्टेज आ गया है, लेकिन किसान भाई ध्यान रखें उसका, यदि जब आम के फल सरसों के दाने के बराबर लगते हैं और मटर के बटरा जो बड़ा वाला उसके बराबर हो जाते हैं, और तीसरा जो मार्बल size का होता है, जो हमारा बे, बेर है, बोईर, उस आकार का हो जाता है, या लड्डू समझ लें किसान भाई, उस आकार का आम का फल होता है।
जी। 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 जी।
तो तीन बार जो है इस स्टेज में इथरे इसका प्लेनोफिक्स का छिड़काव कर दें या वर्धक का, तो उससे जो है फलों की size भी बढ़ जाती है और इसका जो डंठल है फलों का, ये हार्मोन इतना तगड़ा कर देता है कि कितनी भी तेज हवाएं आए, आंधी आए, तो ये गिरता नहीं है और इसकी क्वालिटी भी बहुत अच्छी हो जाती है।
जी। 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 जी जी। जी जी।
तो ये हमारे किसान भाई यदि इसको अगले साल आजमाएं तो उनको बहुत लाभ होगा।
जी जी। जी जी। डॉक्टर गांगुली, बरबट्टी की सब्जी में मैनी कीड़ा बहुत लग जाता है, उसके कारण फसल प्रभावित होती है, तो बरबट्टी की सब्जी मतलब फसल अच्छी ली जा सके उसके लिए क्या उपाय करना चाहिए?
जी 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 जी।
मैनी कीट जो है केवल आप बरबट्टी तो बोल रही हैं, लेकिन किचन गार्डन जिसे हम बोलते हैं कि सब्जियाँ दो तरह से उगाई जाती हैं, एक बहुत लार्ज स्केल में और हर किसान अपने पीछे थोड़े अपने रखता है।
जी जी। जी जी। जी।
तो जो किचन गार्डन या बड़ों में मैनी कीट न केवल बरबट्टी बल्कि इस तरह की जितनी फसलें सेम आपकी भिंडी वगैरह सब कीटों में काफ़ी नुकसान करता है, माहो या मैनी जिसे कहते हैं।
जी। जी जी। जी जी। जी जी जी। जी हाँ।
और ये पौधे की शुरू की अवस्था से लेकर फल लगने की अवस्था तक हर अवस्था में नुकसान पहुंचाता है, हजारों की तादाद में रहता है ये।
हम्म हम्म। जी जी। हम्म हम्म।
और मैनी कीट का है कि स्वयं रस चूसता है, पौधे को पीला कर देता है, फल फलों के size को छोटा कर देता है। उसके अलावा ये मधु स्राव भी निकालता है जिसको हम हनी ड्यू कहते हैं, जिसके कारण पत्तों में एक काली फफूंद जमने लगती है मैनी।
अच्छा। जी जी। जी।
आप देखेंगे चींटियां बहुत चलती है मैनी जहाँ लगी रहती हैं, तो वो हनी ड्यू के कारण है।
अच्छा। जी हाँ जी हाँ। हम्म। हम्म हम्म।
तो इससे बचने के लिए कीटनाशक दवा ही इस्तेमाल करें।
जी।
मैं पुनः दोहरा रहा हूँ, अगर खाने लायक सब्जियां हैं उसे तोड़ लें।
हम्म हम्म हम्म।
फिर इस प्रकार की अगर प्रकोप ज़्यादा है मैनी का तो उसमें आप मिथाइल डेमेटॉन दो मिलीलीटर पानी प्रति लीटर पानी के दर से छिड़काव कर सकते हैं।
जी जी। जी जी। हम्म। जी।
इमिडाक्लोप्रिड का भी छिड़काव कर सकते हैं, करीब करीब एक मिलीलीटर दवा दो मिलीलीटर पानी, दो लीटर पानी में।
जी जी। जी।
और एक अगर छोटे स्तर पे है कि जिसे हम किचन गार्डन कहते हैं, तो राख का भी इस्तेमाल बहुत इसमें अच्छा पाया गया है।
जी। अच्छा अच्छा।
जो चूल्हे की राख होती है किसान भाइयों के छोटे स्तर पे, उस राख का भी अगर पौधे पे केवल छिड़काव कर दें या थोड़ा उसमें मिट्टी तेल मिला के कर दें तो स्मॉल स्केल में किचन गार्डन में घर के पीछे थोड़ा सा मैनी से बचा जा सकता है।
जी जी। जी जी। जी। अच्छा। जी जी जी।
जी
डॉक्टर साहब हमारे साथी का फोन है। हेलो,
हाँ हाँ हेलो हेलो
नमस्कार, कौन बोल रहे हैं भाई?
मैं श्री राम जी उपाध्याय अंबिकापुर से बोल रहा हूँ।
का अच्छा जी, क्या पूछना है आपको?
नींबू का मेरा पौधा है, इसके पत्ते साफ नहीं निकल रहे, छोटे छोटे कटे कटे टाइप में पूरे निकल रहे हैं।
जी। अच्छा अच्छा, नींबू के पौधे की बीमारी।
हाँ हाँ, देखिएगा आप उपाध्याय साहब, उसमें ऐसा करिए कि जो नींबू का जो कटे कटे पौधे हैं तो आप उस पर थोड़ा सा ध्यान दें। स्केल इंसेक्ट कीड़ा आता है, उसके वजह से तो नहीं है, कीड़े तो नहीं खा रहे हैं उसको, तो उसके जो डॉक्टर साहब ने बताया अभी आ, रोगर दवा, उसका अगर स्प्रे कर दें तो कीड़े नहीं आएंगे। या नीम की खली एक किलोग्राम उसमें डाल दें तो उससे भी कीड़े नियंत्रण में आ जाते हैं। दूसरा है ये इसका ये खाद, नीम की खली जो खाद का भी काम देगी, और उसके साथ जो है आप जो है गोबर की खाद और हल्का सा उसमें यदि सौ ग्राम यूरिया है, दो सौ पचास ग्राम सिंगल सुपर फास्फेट है और 50 ग्राम जो है म्यूरेट ऑफ पोटास उसमें डाल दें, जहाँ तक उसकी छाया पड़ती है तो उसके पत्तियों की बढ़वार अच्छी आएगी और आपके फल अच्छे निकलेंगे।
जी। हम्म। जी। जी। डॉक्टर गांगुली, पपीते में भी बहुत समस्या होती है कि फूल बहुत लगते हैं, फल नहीं लगते, तो पपीता का उत्पादन बढ़ाने के लिए क्या किया जाए?
जी जी। हाँ हाँ। देखिए, पपीते में क्या है, जो हमारे किसान भाई लगाते हैं उसमें नर और मादा फूल अलग अलग पौधे आते हैं, अलग अलग पौधों में फूल आते हैं, कोई नर पौधा आता है, कोई मादा फूल आता पौधा आता है।
जी। जी जी। हम्म।
लेकिन आजकल बहुत सारी किस्में आ गई हैं जिसमें सौ प्रतिशत पौधों में यदि आप प्रकृति ने ऐसा बनाया है कि यदि सौ बीज आपने डाला तो पचास नर पौधे आएंगे, पचास मादा आएंगे।
जी। जी। अच्छा।
लेकिन आजकल कुछ बहुत सारी ऐसी किस्में आई हैं।
जी।